या आप सरकारी नौकरी की तलाश में हैं और घर बैठे कॉपिटिटिव एक्जाम्स की तैयारी करना चाहते हैं अगर आपका उत्तर है हाँ प्रेप्राइज लेकर आया है आपके लिए रोजाना लगवग साथ क्लासे जिसमें होंगे देरों सारे वेश्यों जैसा की रिजनिंग, साइंस, हिंदी, इंग्लिश, मैथेमेटिक्स, माचल जी के हैं अगर आपने प्रेप्राइज चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी सब्सक्राइब करें और नीचे बेल आइकन है बेल आइकन को भी दबा दें तो करिए अपने सपनों को साकार प एजेक्टिव, हिंदी में एजेक्टिव को क्या बोलते हैं हम बोलते हैं विशेशन यही बोलते हैं विशेशन का मितलब क्या होता है अगर हम हिंदी में व्याकरन पढ़ें तो विशेशन का मितलब होता है जो नाउन और प्रोनाउन की क्या बताता है विशेश्ता बताता ह मतलब आप उसकी importance बताता है तो adjectives भी क्या है जो सर्फ किसी की विशेशता बताएं किसकी noun और pronoun की लेकिन कैसे by asking questions मतलब questions के point of view से हम उसकी विशेशता का जान सकते हैं उसको हम बोलते हैं adjectives तो adjectives जैसे आपकी इसको हम क्या बोलते हैं जो हमें क्या बताते हैं quality किसकी noun तो हमने noun क्या पढ़ा था that is the name और pronoun क्या पढ़ा था आपका pronoun अगर हम इस से पहले noun से पहले मतलब नाम ना जानके उसका क्या किस से रफ करना है नाम की जगा हीशी लगा लो, इट लगा लो आई लगा लो मतलब हम जो words in place of noun use करते हैं उनको हम बोलते हैं pronoun अब noun और pronoun की जो quality बताएगा जो importance, simple words से जो importance बताएगा that is adjective उसको बोलते हैं adjective adjectives क्या है? जो noun और pronoun की क्या बताता है importance बताता है I hope कि यहां तक आपका clear होगा कि adjectives क्या होते हैं? adjectives होते हैं जो आपकी quality बताते हैं by asking questions जैसे की आपको एक example देते हैं शालू शर्मा very good afternoon black jacket, black is the adjective जो quality बता रहे हैं जैसे एक example पे I have red car I have red car I is pronoun car is a thing अगर यहीं आपको बात कर लें I means pronoun car is noun क्योंकि थैंग है नाम बता रहे हैं noun और pronoun की क्या importance है कि जो मेरे पास car है जो मेरे पास गाड़ी है वो किस तरह की है? red car तो मतलब noun और pronoun की जो quality बता रहा है वो क्या बता रहा है? की कैसी car है उसके पास red car so red is the adjective अब इसमें मैंने बुला की I have red car मतलब मेरे पास लाल कार है question क्या है? कैसी car है? question क्या arise होता है? what kind of car I have? what kind? what kind का मतलब क्या है? जो पूछ रहा है कि कैसी quality है? कई बार हम shopping करने जाते हैं तो हम उससे पूछते हैं कि what kind of stuff it is? कि ये किस तरह का stuff है? हम कुछ भी खरीद रहे कितनी देर चलेगा? कितने amount की ये चीज़ है ये सारी चीज़े जो है क्या बताती है? आपकी qualities बताती है जो qualities होती है वो क्या होता है? adjective होता है क्या होता है? आपका adjective तो जैसे हम इसमें यहां पे ले सकते हैं what kind? क्या-क्या mention करेंगे? what kind? how much? where are? which kind? ये सारी चीज़ें क्या है? which kind? what? which things? what? which? how? these are the questions जो हमें क्या बता रहे हैं किसी चीज़ की विशेशता बता रहे हैं ठीक है? तो ये सारे qualities जो हैं क्या हैं आपको simple याद करने आपने noun याद की pronoun याद किया और sentence याद किया sentence मतलब हम जब शबदों को जोड रहे हैं तो वाक्य बन रहे हैं वाक्यों के बाद जिन शबदों को जोडने से किसी का नाम बन रहा है वह आपकी noun बन रही है और noun की जगह हम किसी और को represent कर रहे हैं वह आपका pronoun बन गया ये तीनों चीज़ें की अब इन तीनों चीजों की जो quality बताएगा That is your adjective तीनों चीजों का अगर हम link करें तो जो तीनों चीजों की quality बताता है क्या है आपका adjective शब्द अच्छे हैं, बुरे हैं वो क्या है उसकी quality, कैसे शब्द है नाउन कैसी है, अच्छा इंसान है या बुरा इंसान है वो क्या है उसकी quality प्रनाउन, I have red car red mention क्या कर रहा है आपका red जो है वो mention कर रहा है आपकी quality, car की quality I have, जैसे शालू शर्मा ने में कोई example दिया I have black jacket So black jacket means jacket है लेकिन किस तरह की है, कैसे काइन की है किस color की है, that is your black is the color जो define कर रहा है कि jacket का color क्या है, black I hope कि यहां तक आपका clear हो ठीक है, यहां तक आगर आपका clear है तो हम next चलें, इसके बाद मैं आपको बताती हूँ कि आपको कैसे पता चलेगा कि यह words जो हैं, आपके adjectives है ठीक है, अब हम देखते हैं यहीं पर मैं आपको एक वो बता दते हूँ कि किस तरह से आपको पता चलेगा कि आपके जो words हैं, वो adjective है How can you identify How can you identify these words are adjective जो विशेशता बताते हैं, देखो Words are, जिनके आगे पीछे वाय लगाओगा जैसे fury fancy These are the qualities Full जिन words के आगे फुल लगाओगा कैसी है quality harmful careful ठीक है एक लगाओगा जिसके आगे एक में tactic logic These are the words which identify कि यह क्या है आपके adjectives और हम ले less careless O-U-S continuous राइट less, careless और लिख़ा दाते हूं आई-वी आई-वी-ई positive negative यह सारे words जिनके आगे आगे आई-वी-ई, O-U-S, less, Y, full, I-K या एबल एबल का कोई भी, affordable ठीक है, यह सारे words आपको क्या बता रहे हैं, यह आपको adjectives बता रहे हैं, एक और चीज़ बता देएं, suppose करो, यह word है, genetics और यह word बनता है, जैनेटिक, यह दो words है, इसमें adjective कौन सा होगा, आदित्यानन्द, hello ma'am, hello to आदित्यान शालू शर्मा, मेरे पास बच्चे दो शोर नहीं हो रहे हैं, ठीक हैं, पर आपसे request है कि इस वीडियो को लाइक कीज़े, और शेयर कीज़े, जो भी students हैं इसमें, आ यहां वे भी ओ, class के अंदर आजाओ, class लग गई है, और आपसे request है कि class जो है, वो शेयर कीज़े, yes, aristocratic, disabled, unable, these are the words which define adjectives, ठीक है, उसके बाद, अब genetics और जैनेटिक, इसमें adjective क्या है, जिसके आगे, I, C लगा हो ना, इक, this is adjective, जहां पर words, I, C, S, लगे होंगे, उनको हम क्या बोलते हैं, उनको हम बोलते हैं, noun, ठीक है, I, C, S, यानि जिसके साथ S लग गया, that defines noun, और यह क्या है, आपका adjective, ठीक है, अब जैसे मान लो, tactic है, अगर tactic है, then it is adjective, अगर tactics हो गया, then it becomes noun, right, तो यह चीज़ें जो हैं, आपकी बन जाती है, सुरेखा कुमारी, hello ma'am, hello to everyone, ठीक है, तो यहां तक अगर आपका concept clear है, तो हम आगे चलते हैं, कि adjectives के types क्या होते हैं, what are the different types of adjectives, कि कौन-कौन से adjectives होते हैं, हम फिर वो करेंगे, कि कौन-कौन से types हैं आपकी adjectives की, so let's start with the definition, कि adjective क्या होता है, adjective क्या होता है, जो modify करता है, noun और pronoun in a sentence, कि मतलब जो संग्या और सर्वनाम को modify कर देगा, मतलब आपने संग्या नाम पढ़ा, लेकिन नाम के साथ, अगर ये लिख देते हैं, राम is good boy, तो इसने पूरी term, राम boy है, लेकिन राम is a good boy, उसको पूरी noun को क्या कर दिया है, modify कर दिया है, कैसे modify किया है, उसने उसकी विशेशता बता दिये कि राम कैसा है, good boy है या bad boy है, it normally indicates quality, size, shape, duration, feelings, content, ये सब बताते हैं, ठीक है, उसके बाद, they provide relevant information about, मैंने अभी आपको बताया, कि जो nouns और pronouns हैं, वो info में, modify कर रहे हैं, जैसे राम is a good boy, तो राम is a good boy में वो information किसकी बता रहे हैं, कि वो क्या है, राम जो है, वो good boy है, तो noun की information क्या होगी, कि कैसा लड़का है वो, अच्छा लड़का है या बुरा लड़का है, ठीक हैं, उसके बाद, अब क्या है, किसी चीज़ को modify करना है, तो मैंने आपको बोला कि जब भी adjective की बात आएगी, तो जब भी noun को हम modify करते हैं, तो हमें उन questions पूछे जाएंगे, और हमें उनके answers देने हैं, जैसे, what kind, what kind of thing it is, यह कैसी, किस तरह की चीज़ है, अच्छी चीज़ है, या बुरी चीज़ है, किस color की है, blue color की है, red color की है, ठीक है, how many, how many मतलब, I have three pairs of shoes, three, जो three है, that mentions, how many, I have several clips, I have several dresses, several is a, how many, जो quantity बता रहा है, which one, कौन सा, that one, that person, indicate करना, मतलब, quality बताना, how much, कितना, कई बार हम किसी shop पे जाते हैं, तो हम उससे पूछेंगे, कितने का है, how much, तो वो उसकी quality के हिसाब से, उसके पैसे बताता है, हमें, अगर कोई चीज पसंद आती है, और वो उसकी quality देखकर हमें लगता है, यह चीज बहुत अच्छी है, तो हम सबसे पहला question क्या पूछते है, how much, उसकी विशेशता बताओ कि कितने की है, अगर वो चीज अच्छी है, तो इसका मतलब, उसकी quantity होगे, उसके जो पैसे होंगे, वो जादा होंगे, right, तो these are the, मतलब, यह हैं adjectives, जैसे, इसमें हम examples के तौर पे ले सकते है, the team has dangerous batsmen, इस team में dangerous मतलब कि what kind of batsmen are present in the team, इस team में कैसे batsmen है, अच्छे हैं कि lazy type के हैं कि बहुत ही खतरनाक, हम बोलते हैं यह जो team आगी है, जैसे पाकिस्तान की होती है, इंडिया की team होती है, आजकल कि इंडिया की team को हम बोलते हैं, बड़ी खतरनाक team है, खतरनाक team का मतलब है कि जो इसके batsman है, या जैसे MS Dhoni आता है, विराट कोली आता है, तो हम बोलते हैं यह बड़ा खतरनाक batsman है, पुराने टाइम पर हम बोलते हैं सचंतंदुलकर है, तो यह सारी चीजें जो है कि मतलब batsman की quality बताई जारी है, कैसी team है, या कैसे batsman है, तो dangerous को हम यह positive ले सकते ह की हैं, what kind, तो पहला question बन गया, आपका what kind, ठीक है, दूसरा, I have 10 candies in my pocket, तो इसमें 10 जो है, that tells us the quantity, यानि question क्या बन गया, I, how many candies do you have in your pocket, कि तुम्हारी जो pocket है, उसमें कितनी candies हैं, तो answer क्या मिला, I have 10 candies in the pocket, I love that red car, एक गाड़ी खड़ी है, या आपने कई मॉल पे गए हो, आपको कई ड्रेस अच्छी लग गई है, तो आपने बोला, I love that dress, I want that dress, तो that means संकेत करके आप उसकी, मितलब उसकी quality, आपने देखी जो चीज आपको अपील कर गी, उसके बाद आपने उसको देख लिया, that one, वो जो है आपका, which one, I love dress, I love to wear different dresses, right, लेकिन I love to wear that kind of dress, मितलब, dresses आपको बहुत सारी पसंद है, but I love to wear that kind of dress means, कि आपको किस तरह की dresses पसंद है, किसी को suits पसंद होते है, किसी को jeans पसंद होते है, किसी को casuals पसंद होते है, तो वो सारी चीज़े कि हैं, कि मुझे I love that, I love to wear that kind of jeans, so that है, मतलब, jeans की विशेश्टा बताई जारी है, that is that, so I earn more money than he does, how much, आप compare कर रहे हो, तो यह जो more money है, that red card, that defines the adjective, more money defines the adjective, I hope कि यहां तक clear होगा, I hope कि यहां तक clear हो आपका, ठीक है, उसके बाद हम देखते है, types of adjectives, अगर किसी को types समझ आगे, तो definitions और examples बहुत जल्दी clear हो जाएंगे, सबसे पहले लेते हैं, descriptive, किसी चीज़ को describe करना, details लेना, descriptive मतलब details, जो पूरी details बता रही है, किसी चीज़ की opinion या किसी चीज़ की observation करके, कि आप उसके बारे में पूरा जान, जैसे मान लो, कोई लड़का है, या कोई लड़की है, या कहीं जाती है, वो उसकी पूरी details, जो boys होते हैं, वो पूरी, अगर को मान लीजे, नॉर्मल कोई friend बनती है, तो आप उसकी पूरी details निकाल लेते हो, कि क्या description, उसके पूरी description की ये कैसी थी, कैसी है, क्या age है, obviously ये चीज़े निकलती है, so description means to find the details, कि हमने उस चीज़ के बारे में उसकी विशेशता बता दिया, मान लो, आपको कोई कपड़ा पसंद आता है, आपको अच्छा लगता है, लेकिन वो कपड़ा देखने में अच्छा है, लेकिन उसकी details अच्छी नहीं है, जिन लोगों को आजकल online shopping का shock है, आपने देखा होगा, आपको कोई चीज़ पसंद आ चाती है, तो आप सबसे पहल कि हम पैसे दे रहे हैं और कपड़ा अच्छा निकलेगा, this is the description, तो जो विशेशता बता रहा है, description बता रहा है, that is your descriptive adjective, quantitative, quantitative का मतलब क्या है, जो quantity बता रहा है, quantity में number नहीं आएगा, याद अखना, quantity में होता है value, यानी मातरा, या amount, ठीके, जो amount बताता है, आपका कितना amount, चीनी मातरा में, या कितने किलो, इस तरह से कि, दो किलो चीनी लेकर आना, dozens eggs लेकर आना, मैं थे, these are the quantities, मतला हम सिर्फ मातरा बता रहे हैं, वो आपकी quantity है, number नहीं, एक और होती है, जैसे इसको हम number भी बोलते है, एक adjective होता है number, जो सिर्फ numeral values बताता है, numeral मतला, I have 10 pairs of shoes, I have 10 sticks, I have 10, I have 100 rupees, I have 500 rupees, these are the quantities, number, जहां पे number mention होता है, वो होता है numeral, और जहां पे आपका quantity mention होती है, that is your quantity में होता है, मातरा बताना, ठीक है, तो ये चीजें जो हैं, ये हम जो हैं, जो हैं, कि जहां पे आपका, मतला, quantity number में क्या आएगा, countable, जिनको हम count कर सकते हैं, ठीक है, जहां पे हम countable हैं, तो इसका मतलब वहां पे क्या use होता है, plural, plural countable, और जहां पे quantity बात करते हैं, तो quantity is singular, uncountable, यहां पे हम quantity में we cannot count, कि कितना है, मातरा, इतनी मातरा में पानी है, So these are the things, proper मतलब definite, मतलब specific, ठीक है, demonstrate मतलब कल भी हमने पढ़ा था demonstrated pronoun, demonstrate करना मतलब किसी चीज का संकेत देना, माल लो मैं आपको adjective की basis बदा, हमें कोई science में कोई lecture करना है, तो lecture करने के लिए एक तो होता है, lecture method की सीधा detail देगी, अगर उस चीज को हम demonstrate करके, पूरे संकेतों के through, या diagrams के through, अगर हम उस चीज को explain करते हैं, तो उससे क्या होगी, उसकी विशेशता क्या बनेगी, कि आपको वो चीज समझ आगी, that is your demonstrative adjectives, ठीक है, उसके बाद आता है, possessive, possessive होता है, किसी चीज का position होना, interrogative, देखो कई जगा पे students interrogative बोलते हैं, it's not interrogative, it's interrogative, so आप इसकी pronunciation से की कई बार आपने बलाएं कि interrogative, interrogative नहीं है, it's interrogative, ठीक है, interrogative भी हम कर चुके हैं, पूछता आज करना, information की, info में what kind, मतलब वहाँ पे विशेशता बता रहा है, कि इस kind की यह यह अच्छी चीज है, ले लो इसको, indefinite जिसमें हमें पता नहीं है, articles and compound मतलब जोड के, अब आते हैं हम descriptive पे, descriptive क्या होती है, जो nouns और pronouns की पूरी description दे दे, जैसे मैंने बोला, सीता is a bad girl, सीता क्या है, एक bad girl है, तो सीता noun है, girl, bad जो है, वो क्या बता रहा है, उसको modify कर दिया, सीता को, सीता girl है, लेकिन सीता को modify किसने किया, किस तरह की girl है, that is a bad girl, और उसमें क्या है, वो information and attribute, मतलब उसके साथ एक, रामे ने बोला, सीता is a girl, इसको ही ले लो आप, सीता is a simple sentence है, सीता is a girl, मतलब सीता girl है, ठीके, सीता is bad girl, सीता is bad girl, तो सीता bad girl है, सीता girl है, लड़की है, लेकिन यहाँ पे सीता is, जो bad है, उसने सीता के आगे उसकी importance बता दिया, सीता कैसी लड़की है, अच्छी है या बुरी है, यहाँ पे मैंने क्या लिखा, बुरी, तो अगर उसकी विशेशता पता चलगी, कि यह बुरी लड इसका मतलब आपको इसकी पूरी information है, bad girl है, तो आप उसके पास नहीं जाओगे, उसकी problem अच्छी girl है, तो हर कोई उसके पास जाने की कोशिश करेगा, तो जो describe कर दे उसकी इस पूरी bad girl से उसकी पूरी details पता चल जाएंगी, कि वो bad हो सकता, उसकी bad girl, badness जो है किसी एक वज बात होती है, लेकिन उस negative बात को उसकी उस विशेश्टा से सारी judgment जो है, description जो है, उसके point of view से दे देते हैं, that is the विशेश्टा, description, ठीक है, descriptive adjectives are qualitative, quality बताना, इससे पता चल गया, वो quality कैसी है, चाहे कि ओभी भी इनसा है, यह आपके लिए भी है, students, अगर आपकी qualities अच्छी है, लेकिन एक दिन आपकी विशेश्टा में एक point गलत हो गया, वो आपकी गलती जो है, वो सारी positive points को क्या करता है, वो खराब कर देता है, तो वो क्या हो गया, वो उसने आपकी सारी qualities को zero कर दिया, so descriptive adjective means which describes the importance or details of everyone, right, तो descriptive में हम एक चीज लेते हैं, एक होता है, predicate adjective, इसके अंदर, ठीके, और एक होता है, attribute, attribute, adjective, ठीके, predicate का मतलब क्या होता है, जैसे I have an expensive dress, ठीके, यहाँ पर लिखा मैंने, सीधा, expensive dress, दो sentences है, एक ये है, और एक ये है, I have expensive dress, ठीके, dress जो है, यह I have an expensive, expensive क्या आया, predicate, ठीके, और इसने पूरे को modify कर दिया, जो है आपके pronoun को, तो predicate मतलब जो modify कर दे subject को, वो आएगा, predicate, और जो attribute है, वो subject की information दे रहा है, यानि expensive shoes, ठीके, तो predicate और attribute में क्या फ़र्क है, attribute का मतलब सीधा ले लो, आप additional information, additional, जो किसको दे रहा है, subject को दे रहा है, और जो predicate होता है, वो किसको देता है, predicate, मतलब जो object है आपका, उसको modify, वो जो predicate है, वो पूरे subject को modify कर देगा, that is the, your predicate description, ठीके, उसके बाद, जैसे मालो, I have a fast car, I have a fast car, fast, the word fast describing an attribute of the car, मतलब car जो है, car की information बताई जारी है, detailed, की car कैसी है, fast है, I am hungry, hungry is providing information about the subject, की मतलब जो subject की information दे रहा है, की जो मैं हूँ, I am hungry, मतलब मुझे भूख लगी है, I is subject, तो subject की जो information दे रहा है, detail, की कौन भूख है, मैं, आप नहीं, या you are hungry, then you people are hungry, the hungry cats are crying, hungry cats are crying, hungry क्या है याँपर, विशेशता की cats कैसी है, hungry है, So, I saw flying eagle, flying eagle मतलब जो उड़ रही है, So, I hope की यहाँ तक clear होगा, Maya Devi Ji, very good afternoon, students अभी तक मेरे पास, जो students है ना, इस बार कोई student का feedback आ रहा है, और please, जो लोग देख रहे हैं, please like the video and share the video, ठीक है, उसके बाद हम करते हैं, आपका quantitative, मैंने आपको क्या बताया, quantitative means, जो आपका amount बता रहा है, यानि we cannot count it, So, this is uncountable, और uncountable हमेशा किसके साथ ही होगा, इसमें क्या हैगा, singular uncountable, ठीक है, तो इसमें क्या होगा, uncountable में, जैसे a little, little, very little, मतलब, we cannot count it, कि कितना है, very little, little, ठीक है, तो जिसमें हम, question category क्या है, how much and how many, इसमें एक चीज़ है, quantity numeral नहीं होगी, लेकिन uncountable लोगी, ठीक है, I have 20 bucks in my wallet, अब यहाँ देखो, quantity नहीं number आया न, आप बोलोगे, मैम अभी तो आपने बोला कि यहाँ पे 20 bucks कैसे आगे, यहाँ पे तो value बताई नहीं जा रहे है, number बताया जा रहे, कई बार जब आपका quantity, आपकी singular में हो, तो उस time पे हम उसको uncountable, मितलब जो है, आपका quantitative आएगा, ठीक है, तो I have, they have three children, how many? Three, you should have completed the whole task, मितलब whole जो है, that is your quantity, next, proper, proper nouns, यह जो adjectives हैं, यह किस form में होती हैं, proper nouns की, और proper क्या होता है, specific, जो specific quality बताएंगे, that is your proper adjectives, ठीक है, जो आपके proper subjectives बताएंगे, उनको हम बोलते हैं, rather than formal or polite, ठीक है, जैसे की, a proper adjective allow us to summarize the concept just in one word, a food cooked in Chinese, मालो, एक question, एक statement है, एक food जो है, वो Chinese recipe में cook किया गया है, लेकिन अगर हम इसको simple words में, हमें क्या खाना है, Chinese food, जो एक ऐसा food, जो Chinese recipe में बनता है, हम ऐसे बोलेंगे किसी restaurant में जाते हैं, नहीं, हम specifically किसी बे restaurant में जाते हैं, तो हम वहाँ पर क्या बोलते हैं, we want soup, we want to eat Chinese, we want to eat Italian, मतलब आपने सीधा एक contest, सीधा word विशेशता बता दिया, I want Mexican food, I want continental food, तो ये जो continental, Mexican, Italian, ये जो specific words हैं, जिसने specify कर दिया कि मुझे यही खाना है, ice cream खाना है, I want vanilla ice cream, तो ice cream variety है, लेकिन उसमें specify किसको कर दिया है, vanilla को, विशेशता कौन सी बता दिया, कि vanilla flavor खाना है, ice cream तो खानी है, लेकिन उसमें ice cream की कौन सी विशेशता है, vanilla, ठीक हैं, उसके बाद आते है, American cars are very strong, तो कौन सी cars में तो जो American है, that is specify कर रहा है, Chinese people are hard workers, Chinese जो एक specific word है, उसने पूरी उस चीज की विशेशता को change कर दिया, that is Chinese people, next देखते हैं आपका, demonstrative, directly refers to something or someone, मतलब क्या है, जो आपको directly refers, मतलब किसी चीज को refer कर रहा है, something, कि मतलब आपका जो यह चीज है, आपने उसको demonstrate कर दिया, लेकि यह चीज है, मैं आपको एक example के तौर पे समझाती हूँ, science का जो student यहां पे है, या कोई भी student, अगर आपने मान लीजे, कोई चीज करनी है, या कोई आपको concept समझाया जा रहा है, लेकिन अगर उस चीज को आप practicality से करोगे, तो आपको जल्दी समझाया जाएगा, मानो मैं आपको सीधा theoretical बहुती हूँ, इसमें यह डालो, इसमें यह डालो, तो आपको समझाया गया, वो आपके दिमाग में आपने सुन लिया, लेकिन कभी न कभी भूलोगे, अगर वो ही चीज, मैंने आपको एक-एक चीज, demonstration से करवाई, तो आपको क्या लगेगा, कि हमें एक-एक चीज का संकेत मिला, वो जो एक-एक संकेत है, वो किसकी विशेश्टा है, demonstrative, adjective की विशेश्टा है, तो यह जो चीज है आपकी, जिसमें हम क्या words यूज करते हैं, this, that, those, ठीक है, a demonstrative pronoun works alone, and does not precede a noun, मतलब क्या है, यह अलग काम करती है, लेकिन noun को precede नहीं करेगी, proceed क्या होता है, छोड़ेगी नहीं पीछे, ठीक है, but demonstrative adjective always come before the word, it modify, demonstrative जो है, उस जिस चीज को modify करना है, demonstration में यहाँ पर एक चीज या दखना, किसी चीज जिस वर्ड को modify किया जा रहा है, उस से पहले demonstration लगेगे, यह demonstration example, I want that ring, I want that ring, ring is the word, यह thing, ring, I want ring, बही कौन सी ring है, मुझे नहीं पता, पस ring चाहिए, लेकिन I want that ring, संकेत दे दिया है, कि मुझे वो ring चाहिए, so that, word से पहले modify कर दिया उसको, so यह क्या बनिया आपका demonstration, इसमें examples देखते हैं, जैसे the building is so gorgeously decorated, that, इसमें जो है, that building, यहाँ पर यह word देखो, that building जो है, is so gorgeously decorated, यहाँ जो that है, वो क्या है, to a singular noun, far from speaker, speaker बहुत दूर से उसको वो कर रहा है, कि that, जैसे मैं आपको यहाँ से पढ़ा रही हूं, तो मेरे पास, मैं यहाँ से पढ़ा रही हूं, और आप जो है, वहाँ पर पढ़ रही हो, so that people, I don't know what type of people, are entered in the class, या मुझे नहीं पता, कितने students हैं, जो मुझे top chat पर दिख रही है, जैसे मैं अभी बोलूं कि, no students at top chat, तो मुझे no students दिख रही है, कि मतलब I want, या I had seen that students in my class, जिनके मेरे पास नाम होंगे, मैं उनको ही mention करूँगी, so that means, जो दूर से बताया जा रहा है, speaker जो है, इससे बहुत दूर है, दूर से जिस चीज़ को represent किया जाए, उसको बोलते हैं, demonstration, so gorgeously decorated, मतलब वो जो कार है, वो बहुत सुन्दर, gorgeously मतलब, बहुती सुन्दर तरह से सजाई गी है, कौन सी कार भी, that one car, so that मतलब दूर से ही speaker बोल रहा है कि वो कार, so that, किसी भी words से पहले किसी को modify करना, that is your, पूरी फीज़ को जो है, या gorgeously decorated, या building, so building से पहले, building को modify कर दिया, उस building को, उस building को कैसे modify किया, that से किया, this car is mine, ये जो car है, ये मेरी है, words से पहले ही car, cars तो बड़ी होती है, लेकिन एक particular car जो है, वो आपकी है, कौन सी car हो सकता है, वो white हो, हो सकता है, red हो, लेकिन this car is, जैसे this preparation team, works with you very hardly, मतलए ये जो प्रेपराइज टीम है, pointed है, कि ये जो प्रेपराइज टीम की जो विशेशता क्या है, कि जतने भी members है, संकेत दे रहे हैं, कि अपनी तरफ से, वो पूरी तरह से कोशिश कर रहे हैं, आपकी classes को, या आपके content को explain कर रहे हैं, कि हम जो आपको आपकर पढ़ा रहे हैं, या हम आपको जो समझा रहे हैं, हम अपनी तरफ से demonstration दे रहे हैं, screen पे दे रहे हैं, किसी भी चीज़ पे, वो demonstration जो है, this class, आपको हम कई बाब होते हैं, कि hit the like button, या ये class कैसी है, अगर आपको ये class अच्छी लगती है, this class, तो ये क्या चीज़ हो रही है, demonstration, अगर हमने आपको demonstration दी है, संकेत दी है, तभी आपको ये class अच्छी लगी, so simple words में, कि जिस class की जो विशेशता है, अगर आपको classes, प्रेप्राइस की अच्छी नहीं लगेगी, प्रेप्राइस की विशेशता क्या है, कि जो classes चल रही है, वो जो प्रेप्राइस demonstration दे रहा है, अगर आपको प्रेप्राइस की demonstration अच्छी नहीं लगेगी, विशेशता क्या है, कि वो जे ओभी पढ़ा रहा है, यह वली क्याद, तो these जो है, that refers to plural noun close to the speaker, singular noun जो होते हैं, singular words, वो speaker से दूर होते हैं, और जो आपके speaker सुनने वाले नहीं, जो बोल रहा है, यानि subject, जो आप बोल रहे हैं, और जो plural होती है, that close to the speaker, ये चीज़ याद अतना, those flowers, जो है, they are heavenly, अब those, यहाँ पे देखो, those refers to plural noun, noun, but far from the speaker, अब आप बोलो माम, यहाँ पे these है, और यहाँ पे भी those है, यह दोनों आपके plural है, लेकिन ये close to the speaker है, ये जो है आपका, far from the speaker है, तो इसका एक concept बजाते हैं, this means present, यहाँ पे, तो जो this का plural है, these, तो these जो हैं, वो यहीं पे है, those, that का मतलब है, पीछे हो रहा है, ठीक है, तो that का plural क्या है, those, तो those means कि वो पीछे है, that दूर है, जो चीज दूर है, जो चीज दूर है, इसको हम क्या बोलेंगे, far from the speaker, और जो चीज पास में है, that is near to the speaker, ठीक है, विशाल कुमार, I am genius, yes, अगर विशाल कुमार ने बोला है, I am genius, तो विशाल कुमार ने अपनी quality बताई है, मतलब वो क्या कह रहे है, कि मैं genius हूँ, means, अपनी विशाल, अपने बारे में पूरी detail दे दी, एक genius word से हम उसके क्या define कर सकते हैं, देखो students, उसकी क्या description, मतलब उसका दिमाग अच्छा है, in every all-rounder भी हो सकता है, उसकी एक quality से की genius में भी हो, subject में भी अच्छा हो, देखने में भी अच्छा हो, that only believes कि उसके description in her way कैसी है, demonstration भी अब वो दिखेगा, तम हम उसको judge कर सकते हैं कि वो कैसा दिखता है, right, ठीके, next, आपका possessive, possession और ownership, किसी चीज़ के लिए हट करना होता है, position, मतलब, जैसे इस में, it suggests the belongings of something to someone or something, मतलब, कोई भी चीज़, कोई चीज़ आपको belong कर रही है, तो आप उसको जो है, to someone, मतलब उसकी position, कि मालो, आपको कई बार, आपके पास कोई कार है, और वो जो कार है, वो आपको बहुत अच्छी लगती है, लेकिन वो ही कार किसी और को भी पसंद है, आपकी की कार किसी और को बहुत है, तो आपको position होगा कि ये तो मेरी अपनी चीज़ है, ये कैसे ले सकता है, ठीक है, some of the most used possessive adjectives are my, his, her, our, dear, yours, and all these adjectives कहां आते हैं काम, noun से पहले, जैसे my, unlike possessive pronouns, these words demands a noun after them, जैसे possessive में हमने pronoun बढ़ा था और possessive adjectives बढ़ा था, याद करो students, मैंने आपको एक her का example दिया था, her and hers, ये है pronoun, possessive pronoun, ठीक है, possessive pronoun कहां पे used होता है, हमेशा subject के साथ, लेकिन यहाँ पे possessive adjective किसके साथ यूज होगा, हमेशा noun के साथ, याद रखना, कि जो possessive adjectives है, वो हमेशा संग्या के साथ यूज होता है, लेकिन possessive pronoun जै है, वो subject की तरह यूज होता है, याद रखना, hers, जो है, जैसे hers is a new purse, मैंने ये करवाया था, तो her has, hers is a new purse, मतलब उसका नया purse है, वो pronoun है कि वो pronoun बता रहा है, he has, her is a new purse, तो her क्या है याँ पर, adjective, और her के साथ, जो है, वो क्या लगेगा, noun, जो जब noun लगेगा, तभी जाकर उसकी विशेशता पता चलेगी, clear, next आता है आपका, my car is parked outside, position क्या है, car जो है पार्ग, लेकिन position, ownership क्या है, honors मतलब, जैसे मान लो, जिस चीज़ को आपने खरीद लिया, वो आपकी अपनी होगी, तो आप उसको definitely position से बोल सकते होगी, ये चीज़ मेरी है, so my car is a position, my car मतलब, ownership, मेरी है, तो my car क्या हो गया, position, his cat is very cute, his, his क्या बता रहा है, adjective बता रहा है कि कौन सी cat, उसकी cat, our job is almost done, our, position में our, अगर ours होता, तो क्या होता, pronoun, माइन होता, तो क्या होता, आपका, possessive pronoun, तो यहाँ पर क्या है, माई, ठीक है, her books, अब यहाँ पर word आया, her books are interesting, her, देखो, books are interesting, her क्या है, adjective, और यह क्या है आपका, her के साथ, क्या लगा है, plus books, तो मैंने क्या बोला, adjectives के साथ, possessive adjectives के साथ, हमेशा एक noun, और noun क्या है, book, book का नाम नहीं है, लेकिन book क्या है, a thing, book का नाम तो है ना, कि यह किताब है, तो book के साथ जो adjective लगेगा, then it is called possessive adjective, ठीक है, यहाँ तक clear होगा, next देखते हैं आपका, interrogative, interrogative, interrogative नहीं है students, it's interrogative, interrogative ask a question, मतलब इसमें हम questions पूछते हैं, जैसे की noun और pronoun के बाद में, जैसे interrogative है, which, what, whose, which kind of car हम, noun use नहीं करेंगे, तो यह adjective नहीं, interrogative adjective नहीं बनेगा, which do you use, कुछ नहीं बना, what do you want, तब यह क्या बनेगा, pronoun बनेगा, what game do you want to play, game is a thing, किसी चीज कोई game है, whose car, car जो है, वो noun है, और noun से पहले क्या लगाए आपका, इंटार, तो car की क्या विशेशता क्या बता दी, कैसी car चाहिए, कैसा phone आप use करते हो, तो जो nouns हैं, जो भी चीज़ें हैं, आप हर example में देखो, जो noun और pronoun को modify करता है, that is your adjective, एक concept student याद रखना, simple सा concept है, संग्या और सरवनाम की विशेशता बताना हम हिंदी में पढ़ते हैं, लेकिन अगर English में concept को देखना है, तो जो noun और pronoun को modify कर दे, मितलब हमारे जैसे, I'm your teacher, I'm a good teacher, और मैं भी आपके लिए bad teacher हूँ, तो जो bad और good quality है, वो पूरे teacher की description को बता देगा, ठीक है, तो this is the, कि मतलब adjective है, हम कोई भी type पढ़ लें, कोई भी type, चाए interrogative है, चाए demonstrative है, चाए आपका quantity है, नंबर है, कोई भी quality है, वो सारी adjectives जो हैं, ये सारी types बता गया रही हैं, उस चीज़ की quality को बता रही है, ठीक है, उसके बाद आता है, आपका indefinite, indefinite adjectives वो होते हैं, जिसके बारे में unspecific, हम specific नहीं हैं, जैसे noun की indefinite, indefinite positions को बताना, उसको बता है, the common adjectives are few, many, much, most, ये हमें quantity नहीं बता रहा, ये हमें क्या बता रहा है, कि हम इसमें countable नहीं है, ठीक है, I gave some candy, जो some है, that is indefinite, I want few moments, few is the indefinite, several writers, several क्या आगया आपका, indefinite, इसको हम quantity में भी लिख सकते हैं, ठीक है, उसके बाद, आपका compound, compound क्या होता है, जो दो words को modify करेगा, उनको हम बोलते हैं, compound adjectives, और ये क्या है, एक word से दूसरे word, और quotation mark भी हो सकता है, जैसे I have broken down sofa, मेरे पास क्या है, broken down क्या आगया आपका, compound word, और compound word में sofa कैसा है, sofa की विशेशता क्या है, टूटा-फूटा, I saw six foot long snake, six foot long snake, snake है, लेकिन लंबा snake है, पर कितने लंबा इंचाई, जो है उसकी, वो कितनी है, six foot, I'm gonna kill you now, I'm gonna kill you now, मतलब ये क्या है, इसका मतलब क्या होगा, ये जो kill you now है, इसने पूरी एक statement में बता दिया, कि वो मुझे गुसे से देख रहा है, और उसका कहना ये है, कि वो मुझे माँ डालेगा, ठीक है, जो उसकी look है, जो उसका gesture है, वो आपको सारी विशेशता बता रहा है उसकी, ठीक है, last day, degree of adjectives, degree क्या होती है, किसी चीज़ की positive, comparative, superlative, और ये जो है descriptive adjectives के लिए ही applicable होती है, जैसे he is a good boy, comparative, दोनों के बीच का difference, that is better, superlative, highest position पे best boy, एक रहता है आपको, इसमें एक और आता है, quality, जो किसी की quality को बताता है, quality क्या होती है, गुण, हिंदी में इसको बोलते हैं, गुण वाक्चक, विशेशता, किसी के गुणों को बताना, किसी की qualities को बताना, that is your qualitative adjective, जैसे एक example पे, मैंने आपको भी एक example दिया, कि आप में बहुत सारी, जितने भी students हैं, आप में बहुत सारी qualities होंगी, वो आपकी विशेशता है, लेकिन मैं आपको एक life का फंडाग या जिस तरह से इसको समझना है, जैसे एक example और motivation है, आपकी qualities, कई बार आपकी qualities आपके लिए harmful भी होती है, राइट, विशेशता, कि अगर माल लीजे, आज आपने अच्छा काम किया है, जी बहुत अच्छा है, आज चार दिन अच्छा काम कर रहो, तो लेकिन पांच में दिन अगर कोई गलती हो जाती है, तो आपकी एक bad mistake, आपकी सारी मेहनत पे पानी फिर देती है, So the what is the reason, विशेशता क्या, क्या आपकी सारी विशेशता हैं खतम होगी, तो इसका मतलब जो quality है, गुण वाचक विशेशता या गुण वाचक एजेक्टिव, वो आपकी qualities को बता रहा है, कैसा है, कैसी उसकी, और quality हम किस basis पे जान सकते हैं, उसकी observation, उसका size, उसकी age, उसका behavior, ये सारी चीज़ें, उसकी shape, उसका color, ये सारी चीज़ें जो है, descriptive और quality, ये सारी चीज़ें बता देगा आपको, ठीक है, तो इसमें हम और चीज़ें, एक और चीज़ें मैं कर देती हूं, जो आपका indefinite और definite आता है, तो indefinite अगर माल लीजे, definite जिसे मैं adjective of number में है, तो adjective of number में, जो है, एक होता है आपका definite, और एक होता है indefinite, जो definite है, वो आपकी exact value बता रहा है, इंडेफिनेट जो है, वो आपके exact value नहीं बता रहा है, तो जो आपका है, I have many pens, तो many जो है, is indefinite, कई बार हम definite और indefinite, indefinite और definite जहां पर आएगा, तो सबसे पहले आएगा, indefinite, देन उसके बार definite, जैसे I have many more, I have many colors of dresses, तो many is पहले आएगा, फिर definite, तो यहां तक जो था, आज आपका section तक करन करन, thanks ma'am, you are the best teacher I have ever seen, as the compliment, so thank you so much, या फिर अगर या आप example दे रहे हो, तो it's a nice example, ठीक है, शालू शर्मा, I hope कि आपको यह lecture, देखिये students, सबसे पहले तो मैं आपको एक चीज़ बताऊंगी, कि जो adjectives है, अगर आपको समझ ही आया है, इसमें एक दिन, एक session जो है, बीच में, मैं फिर से deal करूँगी, as the rule is, कि जितना मैंने इसमें पढ़ा था, जितना मेरा concept था, मैंने दिया, लेकिन आज आपका homework section इसलिए नहीं आया है, और homework section इसलिए नहीं deal कर रहे है, क्योंकि कल जो था, due to the light problem in the town, ठीके, जिस एरिया में हम रह रहे हैं, उसमें light problem की वज़ा से, जो है, light नहीं थी, सारी रात और अब भी तक भी light नहीं है, so that's why कि मैं आपका जो ये lecture था, वो पूरा compile नहीं कर पाई हूँ, इसमें आपका जो जितनी मेरे पास battery थी मेरे PC में, मैंने उतना ही use किया, so sorry for that inconvenience, मैंने आपको अपनी problem बता दिये, कि ये मेरा concept था, जितना मैंने करवाया है, फिर भी जो थोड़ा बहुत रह गया है adjectives का, degree of superlatives, degree of adjectives, वो हम करेंगे, इसके examples भी करेंगे, और आज आपका जो homework section है, कि मैंने कुछ नहीं दिया, कि मैंने आपको बोला कि जो भी setup बनाया था, that because of light, I can't make proper lecture from that, ठीक है, so जितना है, उतना कर लीजे, और अगर आपको इ एक lecture adjectives का, जब हम MCQs करेंगे, आपके Wednesday और Thursday तक, मेरा work और एक preposition, यह जैसे ही complete होंगे, I'll take the test, और I will do practice sessions for these 5, 3, 4, 5, 3, 4, 5, जितने भी parts of speech है, हम वो करेंगे, और उसमें जो जो आपका section doubtful होगा, वो भी clear करेंगे, so that's all for today, and have a nice day, great. और हाँ, अगर आप first time YouTube चैनल पर आए हैं, प्रप्राइज चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, और इस वीडियो को लाइक कर दो, और हाँ, शेयर करना मत भूरिएगा.